Madhya Pradesh में गेहूं की सरकारी खरीद जारी है, लेकिन किसान सरकारी समितियों से गेहूं बेचने के बजाय अपने खेतों से ही कम दाम पर गेहूं बेच रहे हैं। अब तक गेहूं खरीदी 20% भी नहीं हुई है। प्रदेश में बने हजारों वेयर हाउस खाली पड़े हैं। NDTV ने किसानों से गेहूं नहीं बेचने की वजह जानी है। देखिए Jabalpur से सहयोगी संजीव चौधरी की रिपोर्ट।
Madhya Pradesh में गेहूं की फसल आने के बाद ये मौसम किसान अपनी फसल बेचने के लिए वेयर हाउस और सरकारी गोडाउनों में जो समितियां होती हैं वहां लाइन लगाए रहता था, लेकिन इस बार बिल्कुल उल्टा हो रहा है। किसान ना तो मंडी ज़्यादा के लिए तैयार है और ना ही वो वेयर हाउस के सामने जो समितियां हैं उनके सामने खड़े होकर अपना माल बेचने की गुहार लगा रहा है, क्योंकि किसानों के अनुभव बहुत अच्छे नहीं रहे हैं। बहुत से किसान अपना माल अब सीधे खेत से ही व्यापारियों को बेच रहे हैं। हमारे साथ कुछ ऐसे किसान हैं और कुछ व्यापारी हैं जो भाई साहब आप आज खरीदने के लिए आए हैं, क्यों इधर से खरीद रहे हैं, मंडी से क्यों नहीं ले रहे?
जी।
मंडी में तो बहुत सारी वैरायटी और बहुत सारे लोग मिलते हैं आपको।
तो हमको जब यहाँ मतलब किसानी की वहाँ पर्याप्त वैसी मिल रही तो मंडी काहे को जाएँ हम।
हाँ हाँ। तो आपको ऐसा नहीं लगता कि आपने जो अपनी ये इतनी सारी फसल उगाई है इसे आप सीधे यहीं से बेच रहे हैं, सस्ते में बेच रहे हैं, अगर आप मंडी जाते तो ज़्यादा बेहतर होता?
मंडी जाना बेहतर तो नहीं होता, क्योंकि मंडी मतलब सरकारी खरीद जहाँ चल रही है
जी।
वहाँ तो भारी परेशानी है सर। अभी जो धान बेची हम लोगों ने, कुछ किसानों का अभी उनका भुगतान भी नहीं हुआ। दूसरी बात, दो परसेंट भी मिट्टी नहीं है, एक परसेंट थोड़ी बहुत है, तो सोसाइटियों में उसको मना किया जा रहा है लेने से।
भाई आप भी किसान हैं आपने अपनी फसल का क्या किया?
जी, हमने अपनी फसल का यहीं से गल्ले से ही बेच दिया, क्योंकि सोसाइटी या गवर्नमेंट सेक्टर की जो Jabalpur मंडी अपन कहें, शुद्ध भ्रष्टाचार। हम किराए से मंडी तक दाना लेके जाएं, किराया लगा, उसके बाद में खरीदार वहाँ पे हम पल्लेदारों को भी खर्चा दे रहे हैं। उसके बाद अपन सोसाइटी जाएं अगर, तो सोसाइटी में भी कोई आया भैया ये दाना खराब है, उनको घूसखोरी दो तब वो पास करेंगे। कई बार ये हुआ, हम अभी ले गए थे पिछले एक हफ्ते पहले, ले गए माल वापस उनने कर दिया, भैया इसमें छन्ना लगाओ, मिट्टी है और ये कहीं कचड़ा है, ये सब बातें उन्होंने बोली हमसे, हम माल वापस लेके आ गए। कुल मिला के कहना चाहिए बीजेपी की राज में शुद्ध भ्रष्टाचारी और जो एक तरफा गवर्नमेंट बन रही, कोई बोलने वाला नहीं है।
माल जो सरकारी समिति
अभी यहीं से साहब दे देते हैं, क्या करें अब पैसा दाम दुनियादारी सब परेशानी जात है जी को लेबू देबू सिकमी भाड़ा करने खेती। आदमी मिल नहीं रहे बहुत परेशान है। मंडी ले गए सोसाइटी छन्ना लगा के लाओ ऐसा करो वैसा करो। तो हमने भैया छन्ना हो तो लगवा दे रहे छन्ना भी लगवा दे रहे ले तो आए आपके यहाँ। नहीं अपना घर से लगवा के लाओ छन्ना। आ करके हमने फिर यहीं से बेच दी उसको बस।
नहीं तो आपने इधर से बेचा तो आपको घाटा हुआ होगा।
घाटा तो बहुत घाटा हुआ। हाँ घाटा तो अब हुआ है। बस इतना घाटा नहीं हुआ कि आज फांसी लगा ले बस बाकी तो बढ़िया ठीक है पेट पल रहा है।
किसान बहुत परेशान है। उसका कहना यह है कि पहले मंडी जाओ, उधर पे माल की क्या कीमत होती है, क्योंकि वहाँ भी एक रिंग बना लिया जाता है व्यापारियों के द्वारा। सुबह रेट तय कर लिए जाते हैं कि आज कितना माल आया है और कितनी दरों पर माल उठाया जाएगा। तो उससे कई बार किसानों को मनमाफी कीमत नहीं मिलती है और यदि सोसाइटियों में जाते हैं तो वहाँ भी बहुत सारी समस्याएं हैं। इसलिए किसान अपना पैसा भले ही उन्हें कम मिल रहा है पर अपने खेत से ही आड़तियों को माल बेच रहे हैं। ये जिस वेयर हाउस में हम खड़े हैं इसमें एक कोने में थोड़ा सा माल रखा है और इसके बाद जो उसका पीछे वाला हिस्सा है वो तो पूरा खाली है। और ये सिर्फ इस वेयर हाउस की कहानी नहीं है। हमारे साथ वेयर हाउस एसोसिएशन, जो निजी वेयर हाउस एसोसिएशन है, उसके अध्यक्ष शर्मा जी हैं। सुशील जी, ये बताइए कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है कि ये वेयर हाउस खाली डले हैं?
दरअसल क्या है आ, मेरे ख्याल से संजीव जी, ये प्रशासन थोड़ा इस बार बहुत ज़्यादा कड़क है, नियम बहुत कठिन बना दिए गए हैं। अच्छा, नियम भी ऐसे बना दिए गए हैं कि यदि आप पसा भर भी गेहूं उठाओ और उसमें चार मिट्टी के दाने हैं तो वो ट्रालियां हमारे वेयर हाउसों से, हर किसी के वेयर हाउसों से लौटा दी जा रही हैं। और जब किसान हमारे खरीदी केंद्रों पर पूछने आता है तो सर्वेयर से बोल दिया जाता है कि भैया आप छना बिना गेहूं लाएं तो ही आपकी तुलाई होगी। जबकि संजीव जी बरसों से आप देख रहे हैं हार्वेस्टर के द्वारा कटिंग होती है और हार्वेस्टर के द्वारा जब भी कटिंग होती है तो उसमें कुसी मिट्टी वगैरह कुछ नहीं रहती। बस अब किसान डर रहा है कि भैया यदि हम यहाँ लाएंगे और फैल कर दिया गया तो हमारा वही तीन सौ चार सौ रुपये ट्राली का खर्च होगा, मजदूरी का खर्च होगा, इससे अच्छा क्यों ना हम मंडी चले जाएं बाईस सौ तेईस सौ रुपये में।
तो कितने मध्य अभी आपने जबलपुर ज़िले में कितना वेयर हाउस खाली हैं आपके जो जानकारी उसकी?
इसलिए वेयर हाउस नहीं है। अभी मेरे ख्याल से कम से कम यदि आपको मैं कैपेसिटी बताऊं, क्षमता के हिसाब से देखा जाए तो डेढ़ से दो करोड़ कुंटल के वेयर हाउस खाली है।
नंबर कितने होंगे इन वेयर हाउस के?
नंबर इन वेयर हाउस हो गए लगभग लगभग नहीं तो 200 से सवा दो सौ के करीब वेयर हाउस खाली है। बाकी में पुराना अनाज सालों का रखा है, किसी में एक स्टैक दो स्टैक ऐसा चलता रहता।
क्या चाहते हैं आप, क्या होना चाहिए?
मेरा प्रशासन से अनुरोध है कि जैसा हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी, Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री जी ने कहा है कि डिस्कलर भी ले सकते हैं हम, थोड़ा बहुत यदि गिर गया है, बारीक हो गया, किसी में किसी में ज़्यादा पानी पड़ गया है तो वो उसमें भी छूट दी हुई है। लेकिन हमें ये नहीं मालूम कि प्रशासन क्यों छूट नहीं दे रहा। और सर्वेयर और एसडीएम साहब और तहसीलदार सभी से मेरा अनुरोध है कि किसानों को जाकर के बोलें तो किसानों को या तो मालूम नहीं है कि छूट मिलने लगी है, या फिर किसान जानबूझ करके आना नहीं चाहते और उनसे उन्हें प्रशासन उन्हें अवगत नहीं कराना चाहता कि आए हमारे वेयर हाउस और वेयर हाउस भरें।
किसानों की जो रुचि है वो सरकारी खरीद से अब लगभग ख़त्म होती जा रही है और ऐसा पहली बार हो रहा है। अभी तक लाइनें लगी होती थी। सरकार कब अपने नियमों को थोड़ा शिथिल करेगी और किसानों से वापस खरीदी शुरू करेगी, ये अभी कोई बताने वाला नहीं है। वीरेंद्र शर्मा के साथ संजीव चौधरी, NDTV के लिए।